जय हिंद साथियों, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। दोस्तों, यहाँ पर बिहार shikshak niyojan से जुड़ी बहुत ही बड़ी लेटेस्ट अपडेट आ रहा है, जो कि आज का करंट अपडेट है। यहाँ देख पा रहे होंगे, जो कि मुजफ्फरपुर से अपडेट आ रहा है। इसमें कहा जा रहा है कि जिले के 313 नियोजन इकाई पर होगी प्रशासनिक कार्रवाई। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे नियोजन इकाई ने बहुत सुस्ती दिखाई है। और जैसा कि दोस्तों आपको पता है, शिक्षा निदेशक के द्वारा जो लेटर जारी किया गया था इकतीस इक्कीस दिसंबर को, उस लेटर में जिक्र किया गया था कि जो भी आदेश का पालन नहीं करेंगे उस पर जो है प्रशासनिक कार्रवाई होगी। तो उसी को लोग लेकर दोस्तों एक लेटेस्ट अपडेट आ रही है। साथ में आपको दोस्तों बता दूँ कि शिक्षा विभाग जो है दो दिन जो है अवकाश है, यानी दो दिन आपको जो है लेटर नहीं देखने को मिल सकता है। उसी के जो है लेकर अभ्यर्थी काफ़ी परेशान है और मेधा सूची जारी अब तक जिस जिलों में नहीं हुआ है, नीचे में आप कमेंट करके ज़रूरी बताइएगा, क्योंकि दोस्तों जैसे ही अपडेट आता है आपको इस चैनल के माध्यम से अपडेट दी जाती है। साथ ही दोस्तों आपको बता दूँ कि 18 तारीख को जो है एक बड़ा ही आंदोलन हो रहा है, आप लोग उसमें ज़रूरी पार्टिसिपेट करिए, क्योंकि दोस्तों आपका हक है। अगर आप आगे आएँगे नहीं तो दोस्तों आपका हक नहीं मिलेगा। जो आप दो साल से इंतज़ार की कर रहे हैं और एक बहुत ही बड़ा आंदोलन होने जा रहा है। आ, आंदोलन का आगाज भी हो गया है, वो 18 तारीख को है। तो इस पूरी खबर को देखेंगे। उससे पहले दोस्तों आपको बता दूं, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ठोक देना। जिले के ते, एक तीन सौ तेरह नियोजन इकाई पर होगी प्रशासनिक कार्रवाई। shikshak niyojan 19-20 मेधा सूची जारी करने में लापरवाही पर डीओ ने की संस्तुति। यहाँ पर आगे कहना है किस प्रखंड में की कितनी नियोजन इकाई पर जो है कार्रवाई होना है, तो देख सकते हैं औराई में 26 और बंदरा में 5, तो इस तरह का आप देख पा रहे होंगे। गया घाट में 17, काटी में सत्रह, कटरा में 22, कुर्ली में 28, इस तरह का देख पा रहे होंगे। यहाँ पर दिया गया है, यानी कुल जो है तीन, तीन सौ तेरह नियोजन इकाई। ये दोस्तों मैं मुजफ्फरपुर का बता रहा हूँ, ना सिर्फ पूरे बिहार का मैं बता रहा हूँ। तो आप देख पा रहे होंगे सिर्फ मुजफ्फरपुर में 313 नियोजन इकाई जो है स्वस्ति में है, यानी अपनी कार्रवाई नहीं कर रही है। तो अभ्यर्थी अब काफ़ी आक्रोश में है और यहाँ पर एक बड़ा आंदोलन होने जा रहा है। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे। आगे कहना है कि डीएम और डीपीओ को भेजी नियोजन इकाई की सूची, मेधा सूची जारी नहीं होने पर अभ्यर्थी कर रहे हैं विरोध प्रदर्शन। ये मुजफ्फरपुर से आज का लेटेस्ट अपडेट है। shikshak niyojan 2019-20 की अंतिम मेधा सूची जारी करने में लापरवाही बरतने के आरोप में ज़िले के प्रखंड एवं पंचायत में 313 नियोजन इकाई के खिलाफ प्रशासन कार्रवाई अनुसार जिला शिक्षा पदाधिकारी ने कर दी कर दी है। दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं, कर भी दिया है और यहाँ पर आगे कहना है, प्रशासनिक अनुसार जिला शिक्षा पदाधिकारी ने कर दी। केवल यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, केवल जो है बिरासी नियोजन इकाई ने मेधा सूची विभाग को दी है। दोस्तों देख पा रहे होंगे यहाँ पर 300 जो यहाँ पर तीन सौ तेरह, दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आधा नियोजन इकाई ने भी, भी जो इस जो है प्रशासन का यानी जो शिक्षा विभाग ने आदेश दिया है उस आदेश का पालन नहीं किया जा रहा है, जो अभ्यर्थी को परेशानी का झेलना करना पड़ रहा है। केवल बिरासी नियोजन इकाई ने मेधा सूची विभाग को दी है। मीनापुर प्रखंड के सभी पंचायत नियोजन इकाई ने मेधा सूची जमा कर दी है, जबकि जबकि मीनापुर के साथ ही बंदरा प्रखंड नियोजन इकाई की सूची जमा की है। वर्ष 2019 में शुरू हुई नियोजन प्रक्रिया अब तक पूरी नहीं हो सकी। इसमें सैकड़ों अभ्यर्थी परेशान है। सोमवार को टीटी एसटीटी शिक्षक बहाली मोर्चा ने डीपीओ स्थापना कार्यालय में तालाबंदी के साथ ही डीपीओ स्थापना डी डीओ एवं डीएम को पत्र देकर मेधा सूची प्रकाशन शीघ्र कराने की अनुरोध किया है। उस और आगे कहना है, इसको गंभीरता से लेते हुए डीओ ने लापरवाही बरतने वाले नियोजन इकाई के खिलाफ प्रशासनिक कार्रवाई के लिए डीएम व डीपीओ को पत्र भेजा है। यहाँ तो देख दोस्तों पत्र भी भेज दिया है। और आगे कहना है कि डीओ स्थापना मोहम्मद जमाउद्दीन ने बताया कि पंचायत नियोजन इकाई के खिलाफ कार्रवाई के लिए डी डीपीओ और प्रखंड नियोजन इकाई पर कार्रवाई के लिए डीएम को अनुशंसा पत्र भेजा गया है। केवल मीनापुर प्रखंड के ही सभी पंचायत एवं प्रखंड नियोजन इकाई सूची विभाग को मिली है। दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे होंगे जो मीनापुर पंचायत एवं प्रखंड है उसी का सिर्फ विभाग को जो है सूची मिला है। वही बंदरा से केवल प्रखंड नियोजन इकाई की सूची मिली है और बंदरा का सिर्फ प्रखंड नियोजन इकाई की सूची मिली है। दो सौ निन्यानवे पंचायत एवं बारह प्रखंड नियोजन इकाई के साथ साहबगंज नगर एवं मुजफ्फरपुर नगर निगम सूची नहीं दी है। तो दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे होंगे कहीं ना कहीं अभ्यर्थी परेशान हो रहे हैं और हताश हो रहे हैं। उसी को लेकर 18 तारीख को जो है सभी अनायास डीएलएड, बीएड, रेगुलर डीएलएड सभी का जो है आह्वान किया गया है और 18 तारीख को एक महा आंदोलन हो रहा है। हो सकता है वो वो आंदोलन अनिश्चित, अगर अनुमित अनु, अनुमति मिलती है तो वो जो है अनुचित हो सकती है। तो दोस्तों इस अपडेट में फ़िलहाल इतना ही। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को एक लाइक करना, चैनल पर नहीं है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना।
दोस्तों, जैसा कि आपके स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, पटना के गर्दनी बाग में महाआंदोलन का आगाज हो चुका है और यहाँ पर देख पा रहे होंगे साथियों, चौरानवे हज़ार बहाली बिना आंदोलन संपन्न नहीं हो सकती है। 18 जनवरी से जो है परमिशन मिल चुका है, अब अनिश्चित काल धरना चल सकती है। यहाँ पर देख पा रहे होंगे जो एक लेटेस्ट अपडेट आ रहा है। तो आप तमाम अभ्यर्थियों से अनुरोध है कि अपने घरों से निकलिए, क्योंकि अब आपको जो है बिना आंदोलन किए हुए आपको जो है नियुक्ति पत्र नहीं मिलने वाला है। तो अपने हक के लिए, अपने नौकरी के लिए जो है पटना के गर्दनी बाग में जो 18 तारीख को आगाज़ किया गया है, सभी शिक्षक अभ्यर्थी जो है इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो ये जो है उन महिलाओं के लिए समर्पित है, अपने घरों से निकलिए, अपने हक के लिए, अपनी लड़ाई के लिए, क्योंकि दोस्तों आपको बिना जो है संघर्ष किए बहाली जो है पूरा नहीं हो सकता है। तो आपको भी जो है आगे आना पड़ेगा। और आपको दोस्तों पता है शिक्षा विभाग दो दिन अवकाश है। और आपको बताते चलूं दोस्तों, बहुत सारे नियोजन इकाई, सिर्फ मैं अभी मुजफ्फरपुर का ही बात नहीं कर रहा हूं, बहुत सारे ऐसे ज़िले होंगे जो अभी तक जो है फाइनल मेरिट लिस्ट, अंतिम मेधा सूची जारी नहीं किया है। और ये जो अभ्यर्थियों को सिर्फ इसमें परेशान हो रहे हैं दो साल से एक ही बहाली, क्योंकि दोस्तों आप जो है इस बहाली को पूरा नहीं करेंगे तो अगला बहाली जो है नहीं देगी। तो आपसे अनुरोध है कि अपने घरों से बाहर निकलिए और जो 18 जनवरी को जो है सभी भाइयों बहनों के लिए ही ये जो है किया जा रहा है, ताकि आपको जल्द से जल्द नियुक्ति पत्र मिले। और तो इस अपडेट में फ़िलहाल इतना ही दोस्तों। वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।